लिए के लिए केमरे सरकार ने अपने पिछले बजट में 600-300 करोड रूपया दिया लेकिन उस पैसे को अभी तक किस प्रकार से दिल्ली अडिनिस्ट्रेशन ने इस्तेमाल किया या नहीं इस्तेमाल किया और क्यों इस्तेमाल नहीं हुआ उस पर क्या विचार है वो एक तरीका है क्योंकि लंडन या कहीं भी ऐसी जगहों पर अगर आप एरपोर्ट से बाहर की तरफ निकलते हैं तो कई 100 क्यामरे 300-400-500 क्यामरे आप को देख चुके होते हैं तो हर जगह पर जो सर्विलेंस है वो इलेक्ट्रोनिक सर्विलेंस है साथ ही जो सेल्फ दिफेंस ट्रेनिंग है मैं कट परसों ही किसी से बात कर रही थी तो इस्रेली मैलाओ का रेक एतनी आसानी से नहीं होता उसका कारण क्या है क्योंकि वो सेल्फ दिफेंस में पूरी तरीके से सक्षम है और ट्रेन है उसको या तो हम स्कूल के करिकुलम का जो है हिस्सा बनाए या कॉलेजिस का हिस्सा बनाए या ऐसी कुछ लगातार उनकी ट्रेनिंग हो ताकि महिलाएं खुद भी ट्रेन हो और कुछ प्रिकॉशन के रूप में जो है कुछ चीजें कोई महिलाओं पे रूप नहीं होना चाहिए मैं उसकी सॉफ्ट एफिशन पक्षडर हूँ क्योंकि समाज को अगर बदलना है तो उस नजरियों को बदलना है जो महिलाओं को इस नजरिये से देखती है ना कि महिलाओं को बदलना है त्विटर या जो भी ऐसी चीजों से आप कनेक करना चाहते हैं अगर आप उस समय ऐसी किसी भी दुर्बागे पूर्ण गटना के शिकार हो रहे हैं तो आप अपने प्रियाजनों को सुचित कर सकते हैं और वहाँ पे एक अलाम के रूप में सिगनल बज़ेगा दूसरे फोन्स पर और आपकी लोकेशन क्या है वो तक पहुचेगे कि इस समय इस कावर इस रीजन के अंदर आप हैं और आप परेशान हैं तो वो पुलीस को तुरन या PCR को सौनंबर में फोन करके आपके पास डारेक कर सकते बेज सकते हैं इस केश में लोगों ने बहुत भला करने की कोशिश की PCR, PCR, PCR तो मेरा प्रश्न ये था कि PCR को सूचना किसने की PCR को तो सूचना ही नहीं हुई वो सूचना तो एक बच कर 38 मिनिट पर हुई जब लड़की घर पहुँची तो पुलीस तुरन सक्रिय हुई लेकिन वो सूचना उससे पहले PC आपको मिल सकती थी अगर उस आपको रक्षा नाम की आपको डाउनलोड किया होता, उसके कई फीचर्स है जिसमें जियो फैंसिंग है जिसमें आपकी लोकेशन डीटेल जगा के साथ आपके प्रियजनों को पहुँचेंगी आप उसका इस्तेमाद करके पुलीस को आदेश कर सकते कि आप वहाँ पहुँचिए साथ में रक्षा के साथ रक्षा भी हो सकते हैं